ये कहानी एक ऐसे महाब्रह्मांड की है जो नहीं होनी चाहिए थी। साक्षी बनो DARK NIGHTS के उदय का। मैं क्या महसूस किया उस वक्त जब मेरी दुनिया बदल गई? अपन का काम खल्लास बच्चे, अपने घुटने बैठ और आंख बंद कर ले, तुझे कुछ नहीं होगा। जब मैं निस्सहाय खड़ा रहा और मेरी माँ पापा का खून गटर में बह रहा था, मुझे कुछ महसूस नहीं हुआ। ऐसा लग रहा था कि ज़मीन और आसमां फट गई हो और सिर्फ एक रिक्त स्थान बच गया हो, और ये रिक्त स्थान मेरे अंदर था। मुझे कुछ महसूस नहीं हुआ, डर भी नहीं। तभी एक रिंग उसके पास आता है। ब्रूस वेन, तुम्हारे अंदर डर को काबू करने की बहुत क्षमता है। ग्रीन लैंटर्न कॉर्प्स में तुम्हारा स्वागत है। मैंने डर को दूर नहीं किया, यह मुझसे अनजान था और मैं ज़्यादा सोचा भी नहीं कि ये क्या बोल रहा है और क्या चीज़ मुझसे बात कर रही है। मुझे बस उसकी परवाह थी। तुम कमीने, आइला, ये, ये, ये सारे पैसे ले ले। मैं अब असहाय नहीं हूँ। और वो अपने रिंग को बोलता है, मार दो इसको। रिंग, ग्रीन लैंटर्न कॉर्प्स का पहला नियम, घातक बल की अनुमति नहीं। मुझे इसकी परवाह नहीं है, जितना बोला उतना करो। इच्छा शक्ति प्रबल बढ़ रही है। मुझे डर या संदेह नहीं था, मैं बस अपने अंदर के खालीपन को महसूस कर रहा था। कुछ गड़बड़, बहुत गड़बड़, इच्छा शक्ति काफ़ी बढ़ रही है। वो इसी के लायक है। घातक बल सक्षम और रिंग से हमला होता है और वो मर जाता है। मुझे बस कैसे भी ये बाहर निकालना था। मेरी उंगली में ब्रह्मांड का सबसे शक्तिशाली हथियार था। ब्रूस, रिंग, मेरे माँ पापा को जिंदा करो। अपने माँ पापा को वापस पाने के लिए मैं ये भी छोड़ सकता था। तभी उसके माँ पापा उठते हैं, ब्रूस, हाँ हाँ, हम तुमसे बहुत बहुत प्यार करते हैं। ब्रूस उन्हें वहीं छोड़कर चिल्लाते हुए चला जाता है। मैं कुछ भी करने को तैयार था जिससे मुझे इतना असहाय महसूस नहीं होता, इतना अकेलापन। शुरुआत में सब मुझे हीरो बुलाते थे। ग्रीन लैंटर्न, लग नहीं रहा था कि तुम आओगे। गॉर्डन, मैं आपको मेरे साथ विनम्र बने रहने की सलाह देता हूँ। आखिरी पुलिस वाला जिसने मुझे धमकी दी थी उसे पछतावा हुआ। हाँ, हमारे पास कुछ गायब लोगों की रिपोर्ट आई है, मुझे लगा तुम्हें बता दूं। हाल ही में मेरे आदमी को कुछ सुराग मिला है। वो काफ़ी दिन नहीं चला। ब्रूस स्केरक्रो को मारते रहता है। डॉन ब्रेकर, मैं पश्चाताप या सीमाओं के बिना मारता गया। वो जीने के लायक कैसे हैं जब मेरे माँ पापा नहीं है तो? क्यों? वो अचानक रात को गायब हो गया। तुम रात को क्या कर रहे थे? अच्छा अच्छा, तुम्हारा खेल समझ गया। मुझे पता है कि गायब कौन हुआ है।
ब्रूस कहीं नीचे आता है। पेंगुइन, वही पेंगुइन अपने आदमी के साथ रहता है। पीछे से आदमी, बॉस ये वही बच्चा है। पेंगुइन, हे भगवान, वो हमारी हत्या करने वाला है, उसे मार डालो। लैंटर्न, क्या किया तुमने उसके साथ? ऊपर देखो जिम। सब ब्रूस पे हमला करते हैं। ब्रूस रिंग को बोलता है रिंग, तभी वहीं अंधेरा फैलने लगता है। ये रिंग इच्छा शक्ति से काम करती है और मेरी इच्छा शक्ति बहुत ज़्यादा है और खालीपन भी बहुत ज़्यादा है। मैंने रिंग खोली, उसे प्रकाश के पीछे धकेला। मैंने अपने भीतर के अंधकार को फैलने दिया। पेंगुइन के आदमी सब चिल्लाते रहते हैं, हे भगवान बचाओ बचाओ। और अंधेरे में मैं खुद को अकेला नहीं पाया। क्या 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 क्या? तुम मूर्ख और घृणित हो पेंगुइन, तुम मेरे शहर में लूटते और मारते हो और मैं इससे परेशान हो चुका हूँ। तभी वो पेंगुइन को ऊपर अंतरिक्ष में ले जाता है और वहीं मरने के लिए छोड़ देता है। जैसे मैंने कहा गॉर्डन, ऊपर देखो, तुम्हें उसकी अतरी पतरी दिखेगी। लैंटर्न, इसको बंद करना होगा, ये सही नहीं है। मुझे फ़र्क नहीं पड़ता कि तुम मेरे साथ क्या करोगे, पर किसी ना किसी को तो बोलना पड़ेगा। तुमने जो मेरे साथी के साथ किया, भगवान ही जाने। मुझे पता है कि तुम तकलीफ में हो, तुम कुछ नहीं जानते। मैं बेवकूफ़ नहीं हूँ। कुछ साल पहले ही तीन लाशें मिली थी क्राइम वैली में। क्या तुम्हें बुरा नहीं लगता ब्रूस? चुप रहो गॉर्डन, तुम्हारी एक बेटी है ना? अफसोस। और वो रिंग से गॉर्डन को मार देता है। उसे अब बिना बाप के बड़े होना होगा, बिल्कुल अकेले। तभी ऊपर से आवाज़ आती है, बहुत हुआ। रिंग, सेक्टर 2814 के Bruce Wayne, Green Lantern Corps आ रही है। गैंथेट, तुम तुम एक बेकार लैंटर्न हो, हम तुम्हें ठीक करने आए हैं। तुम बहुत बुरा कर चुके हो, तुमने अपने अंदर के अंधकार से रिंग को और पूरी ग्रीन लैंटर्न कॉर्प्स को प्रदूषित कर दिए हो। रिंग वापस करो अभी। गैंथेट, ये तो सिर्फ पिद्दी लड़का है, इसे मैं देखता हूँ। वाह, ये कुछ ज़्यादा ही हो गया, काफ़ी ज़्यादा हो तुम लोग, पर कोई ना। रिंग, तभी रिंग अपने अंधेरा फैलाता है। ब्रूस, अब मेरे भी दोस्त हैं, मैंने इन्हें अंधेरे में बनाया है। तभी एक चीख सुनाई देती है और अंधेरे हटते ही वहाँ सिर्फ एक गैंथेट बचता है। रुको रुको, ये, ये सबको बर्बाद कर देगा। और तभी उसका सर धड़ से अलग कर देता है। क्या तुम सोच सकते हो, सबसे शक्तिशाली हथियार मेरी उंगली में, और मैं फिर भी असहाय और अकेला महसूस कर रहा था। मैं उन्हें बहुत मिस करता हूँ, मुझसे अभी बर्दाश्त नहीं होता। मैं ब्रूस वेन नहीं रह सकता, मैं ग्रीन लैंटर्न नहीं रहना चाहता। ये लैंटर्न के सामने खड़ा हूँ, पर ऐसा लग रहा है कहीं अंधेरे में हूँ, जैसे मैं कभी वो गुफा से बाहर नहीं आ पाया जो मेरे घर के नीचे था, जहाँ सिर्फ अंधेरा और कुछ चमगादड़ थे। इसलिए मैं Batman:The Dawnbreaker बन गया। काले अंधकार के साथ मैं रोशनी को रोक देता हूँ। कोई चमकदार दिन मेरी दृष्टि से बच नहीं पाता। मैं शाम को रात में बदल देता हूँ। मेरी शक्ति से सावधान रहो, डॉन ब्रेकर के पराक्रम से।
और उसी वक्त सारी दुनिया बिखरने लगी। मैंने तुरंत पहचान लिया, ये वैसा ही है जो खालीपन मेरे अंदर है। ये अंधेरा जो सारे उजाले सोख लेता है। मुझे तारे तक दिखाई नहीं दे रहे थे। तभी पीछे से आवाज़ आती है, काफ़ी अच्छी दुनिया लग रही है ये, कैसा चल रहा है तुम्हारा? वैसे मुझे तुम batman who laughs कह सकते हो और मैं नियुक्त कर रहा हूँ। ये रेड डेथ है और ये है द मर्डर मशीन. तुम जल्दी अच्छे दोस्त बन जाओगे, मुझे यकीन है। तुम लोगों में कितना कुछ मिलता भी तो है, गुस्सा, बदला लेने की भावना और यहाँ तक कि तुम्हारा पहला नाम भी। रोशनी से भरा हुआ एक संसार है, वहाँ के लोग काफ़ी बेवकूफ़ हैं, वो अंधेरे में घसीटने लायक हैं, उनकी दुनिया तुम्हारी तरह उखड़ जाएगी। ये महान बारबाटूस की मांग है। तुम अंधेरे के योद्धा हो, तुम वहाँ के उजाले को बुझा सकते हो, और यदि तुमने ऐसा किया तो बारबाटूस तुम्हें छुटकारा दे सकता है और जिसकी तुम्हें चाह है तुम्हारे माँ पापा को जिंदा कर सकता है। मेरे प्रभु की सिर्फ यही मांग है, तुम्हारी आज्ञाकारिता। क्या तुम अपने घुटने टेकोगे या मरना पसंद करोगे? डॉन ब्रेकर अर्थ पे आता है। प्रकाश, इतने लोग प्रकाश में रह रहे हैं, बेवकूफ़। समय आ गया है उनकी दुनिया बदलने का। वो रिंग को आदेश देता है, वहीं अंधकार फैलने लगता है। तभी पीछे से आवाज आती है, ओए, आते हुए मेरे शहर का एंट्री बोर्ड नहीं पड़ा क्या? उसकी हाथ में भी एक ऐसी ही रिंग है, पर मुझे महसूस नहीं हो रहा, डर भी नहीं। ग्रीन लैंटर्न, batman क्या ये तुम हो? ब्रूस, <laughs> पहले ही चेतावनी दे देता हूँ, पहले भी ग्रीन लैंटर्न को मार चुका हूँ और मैं अब भी कर सकता हूँ। और उसने रिंग से बनाए जानवर ग्रीन लैंटर्न की तरफ बढ़ते हैं। रिंग को बोलते हुए, रिंग हमला करो इस पर। उसकी रिंग उसे मना करते हुए, यह अज्ञात रचना, रिंग सही से काम नहीं कर रहा, असंभव। हाल उसके अंधेरे में फंसते हुए, ये मत बोलो कि असंभव, वापस हमला करो। रिंग बोलते हुए कि प्रकाश नहीं, प्रकाश नहीं, और वो अंधेरे में जाते रहता है। तभी मैं dr. fate की बिजली के साथ एक दरवाज़ा खुलता है। जल्दी, चौंकते हुए, dr. fate, तुम्हारी कहीं और ज़रूरत है। नहीं, मुझे कोस्ट सिटी बचाना है। तुम्हारे पास कोई और रास्ता नहीं है, जब बात पूरे महाब्रह्मांड की हो तो। और वो धीरे धीरे गायब हो जाते हैं। डॉन ब्रेकर पूरी शहर को अपने अंधेरे में करते हुए, प्रकाश की दुनिया, उम्मीद का सर, घृणित, उन्हें भी थोड़ा एहसास होना चाहिए मेरे जैसा, और पूरा अंधेरा छा जाता है। दोस्तों, आपको ये कहानी कैसी लगी हमें ज़रूर बताएं, और ऐसी कहानियों को सुनने के लिए जुड़े रहिए The Comicoholic के साथ। शुक्रिया।